और अब एक ऐसे प्रतिभावान संगीतकार का जिक्र हम करने जा रहे हैं, जिनके संगीत बद गीत आपने भी सुने होंगे और जब जब न इन गीतों को सुना जाता है, दिल और दिमाग में एक जन जनाहट सी पैदा होती है, मस्तिख्ष पर छा जाता है उनके संगीत का पढ़ते हैं, संगीतकार S.N. तरपाधी, जिनके संगीत का और उनके संगीत बद गीतों से सजा है, आज का कलाकार बेमिसाल, सुनते रहें आकाश्वानी गोल्ड 100.1, अंजली है आपके साथ आप लोट के आजा मेरे मीद, तुझे मेरे गीत बुलाते हैं आप लोट के आजा मेरे मीद, तुझे मेरे गीत बुलाते हैं मेरा सुना पढ़ारे संगीत, तुझे मेरे गीत बुलाते हैं आप लोट के आजा मेरे मीद बरसे कगन मेरे बरसे नैने देखूं तरसे है मन अब तो आजा शीतल पवन ये लगाए अगन तो सजन अब तो मुकडा दिखा जा तुने भली रे निभाई पीत तुझे मेरे गीत बुलाते हैं आप लोट के आजा मेरे मीद एक पल है हसना एक पल है रोना कैसा है जीवन का खेला एक पल है मिलना एक पल बिछड़ना दुनिया है दो दिन का मेला ये खड़ी न जाए भी तुझे मेरे कीत बुलाते हैं आप लोट के आजा मेरे मीद संगीत का श्विनात त्रिपाठी यानि की एसन त्रिपाठी इन्होंने जितने भी फिल्मों को संगीत दिया उनमें से आधी से ज़ादा फिल्मे धारमेक और एतियासिक रही धुने इनकी इतनी मीठी और मर्म स्परशी हुआ करती है न जरा सामने तो आओ छलिये छुप छुप छलने में क्या राज है यूँ छुप ना सकेगा परमात्मा मेरी आत्मा की ये आवाज है जरा सामने तो आओ छलिये छुप छुप छलने में क्या राज है यूँ छुपना सकेगा परमात्मा मेरी आत्मा की ये आवाज है जरा सामने तो आओ छलिये हम तुम्हें चाहें तुम नहीं चाहो ऐसा कभी ना हो सकता पिता अपने बालक से बिछड़के सुख से कभी ना सो सकता हमें डरने की जग में क्या बात है जब हाथ में तिहारे मेरी लाज है यूँ छुपना सकेगा परमात्मा मेरी आत्मा की ये आवाज है जरा सामने तो आओ छलिये प्यारता है ये तार पिया जो इधर सजे और उधर बजे तेरी सीत पे बड़ा हमें नाज है मेरे सरका तुही रे सरकाज है यूँ छुपना सकेगा परमात्मा मेरी आत्मा की ये आवाज है जरा सामने तो आओ छलिये छुप छुप छलिने में क्या आराज है यूँ छुपना सकेगा परमात्मा मेरी आत्मा की ये आवाज है जरा सामने तो आओ छलिये कला का बेमिसाल का ये सफर में और आप तैकर रहे हैं आकाश्मानी दिली का गूल चैनल 100.1 एसिंतिरपाठी का जिक्र हो रहा है यहाँ पर बेहतरिन संगीतकार एसिंतिरपाठी के संगीत बद गीतों का हर एक अंग चाहे वो गाने के प्रारंभ में आने वाला आलाप हो मुखडा या अंतरा के बोल हो तान और ले में किये गए उतार चड़ाव या बीच में बजाय जाने वाले संगीत की टुकडे हो हर तार में संगीत के हर बिंदू में उनकी प्रतिभा मोती बन चमकी संगीत के सुरूने गीतों के बोलों को मानो नायाब हार में पिरो दिया हो संगीत और बोल का एक दूसरे के साथ ऐसा पूर्ण मिश्रन एक दूसरी के ऐसे पूरक ना कि भई गीत ऐसा जो सुनते ही दिल की गहराईों में उतर जाए और आप भी कुछ ऐसा ही महसूस कर रहे होंगे इस वक्त ये मैं पक्का अच्छी तरह से समझ पा रही हो ओ पवन वेग से उडने वाले घोडे तुझ पे सवार है जो मेरा सुहाग है वो रखी और आज उनकी नाज हो ओ पवन वेग से उडने वाले घोडे तेरे कंदों पे आज भार है मेवाड का करना पड़ेगा तुझे सामना पाहाड का खलडे घाती नहीं है काम कोई खिलवार का देना जवाब वहाँ शेरों की दाहार का घडिया तो पान की है तेरे इंतहान की है रखी और आज उनकी नाज हो ओ पवन वेग से उडने वाले घोडे तुझ पैसवार है जो मेरा सुहाद है वह रखी और आज उनकी नाज हो ओ पवन वेग से उडने वाले घोडे छक्के छूडा देना तु दुश्मनों की चाल के उनकी छाती पे चड़ना पाओं को उच्छाल के लाना सुहाद मेरा वापस तु संभाल के तेरे इतिहास में अफशर होंगे गुलाल के चेठक माहान है तू बिजली का गान है तू रखी और आज उनकी लाज हों ओ पवलवेग से उडने वाले घोडे अब तू कुछ खाले सुभे से कुछ नहीं खाया तूने अभी मन नहीं है पता नहीं किस पवलवेग से उडने वाले घोडे अब तू कुछ खाले सुभे से कुछ नहीं खाया तूने अभी मन नहीं है पता नहीं किस बात की फिक्र है लेकिन हाँ तो इसके बारे में खुल के बात की जाती है कैसे अगर आप किसी मेंटल इलनेस से गुजर रहे हैं और आप समझ नहीं पा रहे हैं कि इस बारे में किस से बात करें तो आप फोन मिलाए टेली मानस को जी हाँ सरकार द्वारा चलाई फ्री टेली मेंटल हेल्थ सर्विसस आपकी शहर में उपलब्ध हैं जिसमें आप 247 टोल फ्री नंबर 14416 डाइल करके कंसल्टेशन ले सकते हैं जी हाँ अब आपके साथ है हर्याना सरकार आपकी हर प्रॉब्लम का मिलेगा सॉलीशन टेली मानस के साथ स्वास्ति विभाग एवं राश्चित स्वास्ति मिशिन हर्याना द्वारा जन हित में चारी सावधान बिना किसी कारण के वजन का कम होना, भूख कम लगना, स्तन और गर्दन में, दर्द रहित गांट, योनी से अधिक रिसाव, यारक पस्त्राव, मुह में जखमों का ना भरना, वखाने एवं पेशाब की आदतों में परिवर्तन होना, आधी कैंसर के लक्षन हो सक इन्हें अंदेखा ना करें, वह इन लक्षनों के होने पर नजदी की अस्पताल में संपर्क करें, ध्यान रहे, प्रारंभिक अवस्था में कैंसर का पता लगने पर इसका इलाज संभव है, कैंसर से बचाव के लिए शराब एवं तंबाकू के सेवन से बचे, संतुले ता ये है आकाश वानी और आप सुन रहे हैं कोल्ड हन्रेड पॉइंट वान पर थाने का जल्यों पर नालू, मारे नैना मेरा मालू, राज पलका में बंद कर रखूनी गोरी पलका में नीद कैया आवेली गोरी पलका में नीद कैया आवेली भारी पलका में नीद कैया आवेली धोला खैया जाओ लाजी भारी नैना सो दूर दूर खैया जाओ लाजी धोला खैया जाओ लाजी हाने चंदल हार बनालू हाने चंदल हार बनालू हारे हिर्दे सुल लगालू चुनडी में नुकाए था मेरा पूली गोरी चुनडडी लेहर लेहर आवेली गोरी चुनडडी लेहर लेहर आवेली बोला प्राणा में प्रीच जगावेली प्राणा में प्रीच जगावेली हामारे विवडे सो जूर दूर पैया जाओ लाजी धोला पैया जाओ लाजी भारे विवडे सो जूर दूर खैया जाओ लाजी धोला पैया जाओ लाजी ठाने मुतिड़ बनानू भारे हो तासु लगानू राज नतली में बांद कर राखू हो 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 राज नतली में बांद कर राखू संगीत कार ऐसे इंतिर पार्ठी की बाते हो रहे हैं सुन रहे हैं आप आकश्वानी गोल्ड अंजली है अब के साथ एक और शांदर पहलो रहा इस वेक्तित्व का इनकी परस्नालिटी इतनी शांदार और जांदा रही कि कई फिल्मों में इन्होंने अपनी प्रेजन्स भी दिखाई इस आकरशन शक्षियत ने कई रोल किये फिल्मों में इनका किया हनुमान जी का किरदार भी लोगों को काफी पसंद आया और हमेशा के लिए यादगार बन गया इनका किया यी रोल इनकी प्रस्तुत कई कतिपय रचनाय इतनी पुरानी है कि वो आज उपलब्द तो नहीं खैर दिल को छूलेने वाला ये जो संगीत है ना हम सुनते रहेंगे और यूँ ही इसका आनन्द लेते रहेंगे संगीतकार चंद्रगुप्त ने भी इनके साहयक के तौर पर काम किया था और यही समय था और यही जो वज़े थी ना कि संगीतकार चंद्रगुप्त के संगीत में भी ऐसे इंतरपाठी के संगीत की कुछ जलक हमें दिखाई पड़ती है सुनाई पड़ती है ऐसे इंतरपाटी का संगीत पूर्ण रूप से हिंदुस्तानी संगीत रहा, प्रतिभा के ऐसे धनी, विरले संगीतकार, जिनके संगीत बद गीतों ने लोगों के सिर चड़ बोला, सुनने वाले, देखने वाले जूमे, नाचे और प्रभावित हुए इनके संगीत से, पर प सुने, इन्हें दिल से याद करें और सराहें, ऐसी कालजयी प्रतिभावों को हम हमेशा अपनी यादों में बनाए रखें और कभी न भुलाएं जूमती चली हवा याद आ गया, कोई बुझती बुझती याद को फिर जला गया, कोई जूमती चली हवा हो गई है मन्जिले, मिट गए है रास्ते हो गई है मन्जिले, मिट गए है रास्ते गर्दिशे ही गर्दिशे अब है मेरे वास्ते अब है मेरे वास्ते और ऐसे में मुझे फिर बुला गया, कोई जूमती चली हवा किसी की आँख का नूर हूँ न किसी की आँख का नूर हूँ न किसी के दिल का परार हूँ जो किसी के काम ना सके मैं वो एक मुझे बुबार हूँ न किसी की आँख का नूर हूँ न तो मैं किसी का हबीब हूँ न तो मैं किसी का रपीब हूँ जो जड़ गया वो नसीब हूँ जो जड़ गया वो तयार हूँ न किसी की आँख का नूर हूँ मेरा रंग रूप बिगड़ गया मेरा यार मुझे से बचड़ गया जो जड़ गया वो जड़ गया मैं उसी की फसले बहार हूँ न किसी की आँख का नूर हूँ अरे राजी बेटा तुने नहीं बाइक लेली ऐसे ही तरक्की करो फूब आगे बठो बेटा अरे चाचे सिर्फ मैं नहीं मेरे जैसे 25 करोड लोग गरीब इस बाहर निकल चुके हैं और मैं गारंटी देता हूँ कुछ सालों में अपने देश से गरीबी पूरी तरह खत्म हो जाएग गारंटी? कैसी गारंटी? अरे चाचा मोधी की गारंटी महान संगीतकार एसें त्रिपाथी एक समय था जब उन्होंने स्वेम मशूर महिला संगीतकार सरस्विती देवी के साहयक के तौर पर काम किया था एसें त्रिपाथी ही थे जिन्होंने अशुक कुमार और देविकाराने को एक अमर गीत में बनका पंची बन-बन डोलूरे का अभ्यास करवाया था एधियासिक फिल्मों का संगीत हो या धारमेक या फिर शास्टे संगीत उन्होंने बख्खुबी अपने हुनर को धुनों के माध्यम से व्यक्त किया संगीतकार की हैस्यत से उनकी एहम उपस्तती हिंदे फिल्म संगीत की दुनिया में आज तक कायम है और हमेशा कायम रहेगी रूप की नगर का राजा मैं क्यार की गलियों की राणी एक बार तो अखियां मिलने दे तेरे दिल में करू में हमानी एक बार तो अखियां मिलने दे तेरे दिल में करू में हमानी दो नैन तेरे कज़रारे करे खुप खुप हम को इशारे गेनन है तुछ परवारे अग हम को ना इतना सतारे जारे तु रूप की नगर का राजा मैं चार की गलियों के रानी एक बार तो आखिया मिलने दे तेरे दिल में करूम है मानी इक बार तो आखिया मिलने दे तेरे दिल में करूम है मानी मिलके न बिछड़ना गोरी तूटे न पीत की जोरी लोथा बुल पहिया मोरी एक बच कर दस मनेट पर आपसे फिर मुलाकात होगी सुनते हैं आकाश्वानी गोल्ड 100.1 कुछी देर में आप सुनेंगे समाचार एक बार तो आकिया मिलने दे तेरे दिल में करूम है मानी ुद्ना मिलने दे तेरे दिल में करूम है मानी आज की एक ताज की एक ताज है